सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Computer Revival को और बेल आइकन को दबा दें ताकि आप C, C plus plus, Python और जावा के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उनसे अपडेट हो सके।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम यूनिक स्ट्रिंग का प्रोग्राम देखेंगे पाइथन में। तो फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट कीजिए। अगर आप किसी प्रोग्राम में हेल्प चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में Facebook इंस्टाग्राम का लिंक है, इसके अलावा आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब आते हैं प्रोग्राम पे। तो सबसे पहले तो हमें यूनिक स्ट्रिंग होता क्या है इसको समझना होगा। जैसे कंप्यूटर आप देख रहे हैं तो कंप्यूटर में कोई भी कैरेक्टर रिपीट नहीं हुआ है, इसीलिए ये एक यूनिक स्ट्रिंग है। और अगर हम मैडम में आते हैं तो मैडम में आप देख सकते हैं ए टू टाइम रिपीट हुआ है। क्लियर। अब हम जब चेक करेंगे कैसे यूनिक स्ट्रिंग है या नहीं है, तो उसके लिए आप सिंपल समझिए, दो लूप लगाएंगे, यानी दो पॉइंटर रहेगा, एक आउटर फॉर लूप और दूसरा inner for loop. Outer for loop मेरा यानी फर्स्ट पॉइंटर सी पे रहेगा, तो इनर फॉर लूप क्या करेगा, G O to R move होगा और चेक करेगा सी है या नहीं है। अगर नहीं है तो मेरा क्या होगा, inner for outer for loop एक स्टेप और आगे बढ़ेगा और ओ पे आएगा और inner for loop M to R check करेगा मेरा ओ है या नहीं है। फिर चूंकि नहीं होगा, नहीं है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, आउटर फॉर लूप फिर एक स्टेप आगे बढ़ेगा और inner for loop P to R check करेगा एम है या नहीं है। नहीं रहने पे क्या होगा, आउटर फॉर लूप एक स्टेप और आगे बढ़ेगा और इनर फॉर लूप क्या होगा, you to R check करेगा मेरा पी है या नहीं है। तो इस तरह लास्ट तक जाएगा, जब कोई भी कैरेक्टर मैच नहीं होगा तो then repeating character नहीं है तो उस कंडीशन में ये आपका यूनिक स्ट्रिंग हो जाएगा। अब आते हैं दूसरा, जैसे मैडम में क्या होगा, आउटर फॉर लूप एम पे रहेगा और इनर फॉर लूप क्या होगा आपका ए टू एम मूव करेगा। जैसे ही एम मेरा रिपीटेड कैरेक्टर होगा ये आपका not unique string होगा। इसके अलावा एक और लॉजिक से सॉल्व करेंगे, इसको हम बाद में देखेंगे, सिंपल है। सबसे पहले तो क्या करेंगे, स्ट्रिंग को हम सॉर्ट कर लेंगे अल्फाबेट लेटर में। तो जैसे ही सॉर्ट करेंगे तो ए और ए सेम कैरेक्टर है तो एक साथ आ जाएगा, डी अलग है और एम और एम सेम कैरेक्टर है तो एक साथ आ जाएगा। इस कंडीशन में जैसे ही एक फर्स्ट लेटर और नेक्स्ट लेटर सेम होगा तो वो आपका क्या होगा, रिपीटेड कैरेक्टर होगा, तो इसको हम not unique string लिख सकते हैं। सिंपल इसी लॉजिक पे हम पहले तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, स्टार्टिंग वाला देखते हैं कैसे हम यूनिक स्ट्रिंग को निकालेंगे। तो उसके लिए हम आर ई एस एक रिजल्ट आर ई एस एक वेरिएबल ले लेते हैं स्ट्रिंग का, इसको इनपुट नहीं करवा के हम डायरेक्ट देते हैं C O M P U T E R computer ले लिए। इसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपल एक फ्लैग वेरिएबल लेते हैं zero, f equal to zero कर देते हैं। फॉर लूप लगाएंगे for I in range L E N R E S, फिर for J in range L E N R E S. इस लूप में क्या होगा, ये लूप आपका क्या होगा, कैरेक्टर के बाद चलेगा, यानी आई प्लस वन से स्टार्टिंग होगा। सिंपल। अब क्या करेंगे हम, यहां चेक करेंगे, चेकिंग लगाएंगे, if R E S I equal to equal to R E S J, अगर इक्वल है तो उस कंडीशन में आप क्या करो, एफ का वैल्यू को वन करो और ब्रेक कर दो। सिंपल। अब एफ का वैल्यू वन है, इसका मतलब क्या है, कैरेक्टर रिपीटेड है, तो उस कंडीशन में हम लिखेंगे if f equal to equal to zero, यानी एफ का कैरेक्टर, एफ का वैल्यू रिपीट चेंज नहीं हुआ है, इसका मतलब क्या है, यूनिक स्ट्रिंग है, तो print string is unique unique, else print not unique. Simple. अब इसको हम रन करके सबसे पहले तो देखते हैं, तो स्ट्रिंग यूनिक है, कंप्यूटर में कोई भी रिपीटेड कैरेक्टर नहीं है। अगर हम मैडम को देखते हैं, स्ट्रिंग not unique, यानी मैडम में रिपीटेड कैरेक्टर है। ये मेरा फर्स्ट लॉजिक था। अब सेकेंड लॉजिक में हम देखेंगे, तो सेकेंड लॉजिक के लिए हम क्या करते हैं, इसको हम हटा देते हैं, if else को रहने देते हैं, सेम if else को हम यूज करेंगे। यहाँ हमें सबसे पहले तो क्या करना होगा, सॉर्ट करना होगा। तो सॉर्ट करने के लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले तो एफ को डिक्लेयर कर देता हूँ, फिर मैं एफ इक्वल टू जीरो। अब क्या करेंगे हम, एस टी आर एक स्ट्रिंग ले लेते हैं, इसमें हम क्या करेंगे, स्ट्रिंग को सॉर्ट करेंगे। तो हम डॉट ज्वाइन, इसको ज्वाइन करना है तो सॉर्टेड, सॉर्टेड किसका सॉर्टेड, तो आर ई एस का एक एक कैरेक्टर को सॉर्ट करके विथआउट स्पेस एस टी आर में ज्वाइन कर दो। अब हम क्या करेंगे, सिंपल आप इसको प्रिंट कीजिए, प्रिंट करेंगे हम आर ई एस को।
sorry R E S को नहीं, हम एस टी आर को प्रिंट करेंगे। एस टी आर में हम जो सॉर्टेड रखे हैं एस टी आर को जैसे ही प्रिंट करेंगे आप देख सकते हैं ए जो सेम कैरेक्टर है एक साथ है, फिर डी है और एम सेम कैरेक्टर है तो एम एक साथ हो गया। सिंपल। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे लॉजिक लगाएंगे, नेक्स्ट कैरेक्टर सेम है या नहीं, तो फॉर लूप लगाते हैं I in range length of S T R. Simple. यहां क्या करेंगे हम एस टी आर तक, क्योंकि हम लास्ट कैरेक्टर तक जा रहे हैं, इसको हम माइनस वन कर देते हैं। एक स्टेप आगे जाएंगे आई प्लस वन। अब हम यहाँ सिंपल चेकिंग लगाते हैं, if R E S sorry S T R I equal to equal to S T R I plus one, अगर इक्वल है तो then क्या करो आप, एफ का वैल्यू को वन करो और प्रिंट करो। जैसे डुप्लीकेट फाउंड होता है एफ का वैल्यू को चेंज कर दो। अब एफ का वैल्यू चेंज नहीं होता है इसका मतलब यूनिक है, एंड चेंज होता है तो not unique है, स्ट्रिंग is not unique. अब हम जैसे ही कंप्यूटर देंगे स्ट्रिंग is unique. इस तरह हम आसानी से यूनिक स्ट्रिंग का प्रोग्राम पाइथन में बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट कीजिए और प्लीज़ टेलीग्राम चैनल से जुड़िए ताकि आप किसी भी क्वेश्चन को सेंड कर सकते हैं या वहाँ पे डिस्कशन में आप हिस्सा ले सकते हैं।